स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज के हम अपनी इस वीडियो में बात करेंगे कि हेट स्पीच क्या होती है। हमारे कानून में, हमारे देश के कानून में कि हेट स्पीच की परिभाषा क्या दी गई है उसके बारे में, क्योंकि हाल फिलहाल में हरिद्वार में एक केस जो है वो दर्ज किया गया है हेट स्पीच के खिलाफ, उसी के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। और इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि हेट स्पीच बढ़ क्यों रही है। पहले तो ये हेट स्पीच कहते किसको हैं, अरे क्या हो रहा है, हेट स्पीच कहते किसको है, हेट स्पीच को रोकने के कानून क्या है हमारे देश में, उनमें क्या संशोधन की जरूरत है, और साथ ही साथ इसको कम कैसे किया जा सकता है। बढ़ने के कारण तो हम जानेंगे जानेंगे कि भाई इसकी डेफिनेशन, इसके साथ जो कानून है वो इसको हम जानेंगे, कानून में संशोधन की क्या ज़रूरत है वो हम जानेंगे, साथ ही साथ इसको कम कर कैसे कम किया जा सकता है उसके उपायों को भी हम जानेंगे। और एक चीज़ और रह गई, आ, क्यों बढ़ रही है हेट स्पीच, क्यों बढ़ रही है, तो ये चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। आपके सामने द हिंदू न्यूज़ की पेपर की कटिंग है जिसमें कहा गया है कि जो एक हरिद्वार के अंदर हेट स्पीच दी गई थी उसके उसके खिलाफ FIR जो है वो दर्ज करा ली गई, दर्ज करा दी गई है। क्लियर। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हर उत्तराखंड के एक नेता के खिलाफ समाज के विभिन्न वर्गों में, दरअसल ये जो है वो इनका नाम है, ये हिंदुत्व लीडर हैं yati naringhanand, शायद मैंने इनका नाम सही से लिया। तो जब ये अपने भाषण में हिंदू और मुस्लिम को लेकर बात कर रहे थे, आ, मारने की बातें कर रहे थे, तो इसको लेकर यहाँ पर इनके खिलाफ जो है वो FIR दर्ज करा दी गई है। उत्तराखंड में यहाँ पर ये चीज़ें हुई हैं। अब आगे चलते हैं, कुछ चीज़ों को समझने की ज़रूरत है यहाँ पे कि हेट स्पीच कहते किसको है। अब यहाँ पर हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं, हेट स्पीच कहते किसको है। देखिए, हेट स्पीच उन चीज़ों को, उन शब्दों को कहा जाता है, क्योंकि स्पीच है मतलब इसमें कुछ शब्द, इसमें शब्द तो आएंगे ना, शब्द स्पीच है तो। देखिए उन शब्दों को कहा गया है या जहां पर आ, उनका इरादा ऐसा होता है कि दो वर्गों के बीच में, दो वर्ग या दो समुदाय, दो जाति, दो धर्म के बीच में लड़ाई करवानी, यानी परिणाम स्वरूप उनमें हिंसा हो जाए, हिंसा होने की संभावना हो, तो उसे हम क्या कहेंगे, उसे हेट स्पीच कहेंगे। देखिए, पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो ने हाल ही में क्या हुआ है कि साइबर हैरासमेंट के मामले में जांच एजेंसियों के लिए एक मैनुअल तैयार किया और मैनुअल में उन्होंने हेट स्पीच को परिभाषित करते हुए, उसकी डेफिनेशन देते हुए कहा है कि हेट स्पीच कहते कहेंगे किसको, कि जो किसी व्यक्ति की पहचान को लेकर और उसके अन्य लक्षण जैसे कि उसकी सेक्सुअल ओरिएंटेशन, विकलांगता, रिलीजन, इस चीज को, इन चीज के आधार पर उसको बदनाम किया जा रहा है, उसका अपमान किया जा रहा है, उसको धमकी धमकी दी जा रही है, तो उसको हेट स्पीच की कैटेगरी में डाला गया है। साथ ही साथ जो हमारे देश में जो लॉ कमीशन है उसकी 267 सेवंथ रिपोर्ट में हेट स्पीच को मुख्य रूप से नस्ल, जातीय, जातीयता, लिंग, यौन, धार्मिक विश्वास, इनके खिलाफ अगर कोई बात कर रहा है, उकसाने की कोशिश कर रहा है, तो उसको हेट स्पीच में डाला गया। अब देखिए, कोई व्यक्ति कोई बात कर रहा है, उसको हेट स्पीच में कंसीडर कैसे करेंगे? देखिए, उस बात को हम कंसीडर ऐसे किया जाएगा कि वही वो जो बात हेट स्पीच में आएगी कि नहीं आएगी, वो उसका कॉन्टेक्स्ट देखा जाएगा, उसकी बात का मतलब क्या है, वो किस रेफरेंस में, किस संदर्भ में बात कर रहा है, वो उसकी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। अब कुछ चीजें आती हैं, देखिए हमारे आर्टिकल 19 के अंदर हमें जैसे फ्रीडम ऑफ स्पीच है, तो फ्रीडम ऑफ स्पीच का ये मतलब कभी कभी नहीं होता कि आप अपनी उस स्पीच का फायदा, यानी फ्रीडम ऑफ स्पीच उस राइट का फायदा उठाते हुए दूसरे वाले व्यक्ति को, मतलब उसके धर्म को, उसके समुदाय को आप नीचा दिखा रहे हो, वो चीज़ नहीं है। उसके अंदर वो एग्जम्पशन है। आर्टिकल 19 के क्लोज 1 के सब क्लोज ए के अंदर ये एग्जम्पशन दी गई है कि भैया ये आपका एब्सोल्यूट नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपने मतलब सामने आम देखा ना ताम देखा, बस देश के खिलाफ भी बोलना उल्टा शुरू कर दिया, किसी धर्म के खिलाफ उल्टा बोलना शुरू कर दिया, या फिर पर्टिकुलर जाति के खिलाफ उल्टा बोलना शुरू कर दिया, तो ये सब चीज़ें नहीं होंगी। आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच है तो उसका सही से यूज किया जाएगा, एग्जम्पशन डाली गई है इसके अंदर। क्लियर? अब देखते हैं कि ये हेट स्पीच हो क्यों रही है, क्या कारण है। ठीक, एक तो है श्रेष्ठता का, श्रेष्ठता की भावना यानी सुपीरियॉरिटी की भावना। क्या मतलब है? देखिए, कुछ लोग जो होते हैं उनके दिमाग में एक स्टीरियोटाइप सोच बन जाती है, आ, वो उस सोच को लेकर चलते रहते हैं, उनके उस सोच में ही, आ, उनके दिमाग में ऐसी सोच बसी हुई है, उनको लगता है कि वो जो जिस समुदाय से बिलोंग करते हैं वो सबसे सर्वश्रेष्ठ है और दूसरा जो समुदाय का व्यक्ति है वो हीन, यानी मतलब उसका इंफीरियर, उससे कम है, इसलिए सबको एक समान अधिकार नहीं दिए जा सकते। तो एक ये सोच होगी। दूसरी ये हो गई कि वो एक पर्टिकुलर आइडियोलॉजी के प्रति इतना ज़्यादा वो कट्टरवाद हो गया, उसको उसने बाकी के बाकी के जो विचारधाराएं हैं, जो आराम से भाईचारे से रह रहे हैं, उनको उसने नज़रअंदाज कर दिया और अपनी उस पर्टिकुलर विचारधारा के प्रति इतना वो कट्टरवाद हुआ कि उसने हेट स्पीच करनी स्टार्ट कर दी, यानी उकसाऊ भाषण देने स्टार्ट कर दिए। तो ये हो गई। अब हेट स्पीच को रोकने के जो कानून है हमारे देश में वो कौन है, जैसे इनके खिलाफ हुआ है। देखिए, केवल हरिद्वार में नहीं, केरला के अंदर भी ये सेम डे के अंदर ही इंसिडेंट हुए हैं। तीस एफ तीस लोगों के खिलाफ FIR दर्ज कराई गई है केरला के अंदर भी, तो हर जगह हो रही है। तो इसको रोकने के जो कानून है वो यहाँ पर है। देखिए, IPC Indian penal code के अकॉर्डिंग, इंडियन पीनल कोड के अकॉर्डिंग 153 ए, 153 सी बी, इनमें दो समुदायों के बीच में अगर दुश्मनी, नफरत पैदा करने की कोशिश की जा रही है, उसको पनिश करने का है यहाँ पर करने की बात कही गई है। आईपीसी की धारा 295, 95 ए के अकॉर्डिंग अगर जानबूझकर गलत इरादे से लोगों के वर्ग, उनके धार्मिक, उनके रिलीजियन को आहत करने का अगर काम किया जा रहा है तो उसमें पनिश करने का इसमें प्रावधान दिया गया है। अच्छा, 505 ए यानी 505, 505 का सब क्लोज 1, 505 का क्लोज टू, इसमें कहा गया कि अगर कोई भी चीज़ ऐसी छापी जा रही है, प्रकाशन के अंदर आ रही है, प्रसार किया जा रहा है, जिससे विभिन्न समुदायों के बीच में घृणा, नफरत पैदा हो रही है, उनके अंदर दुश्मनी पैदा हो रही है, तो वहां पर उनको पनिश करने का इसमें प्रावधान दिया गया है। तो ये जो है उनके अपने आईपीसी की जो धाराएं हैं वो डील करती हैं इन सब चीज़ों में। अब एक चीज़ और है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951, इसके अंदर क्या है, इसका जो सेक्शन है 8, इसमें यह कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई व्यक्ति स्वतंत्रता का दुरुपयोग कर रहा है, अपनी मतलब फ्रीडम ऑफ स्पीच का दुरुपयोग कर रहा है, तो उसको चुनाव लड़ने से ये चीज़ रोकती है। ऐसा नहीं है कि आपने कल को भाषण दिए थे बहुत ज़्यादा गंदे गंदे इतने भड़काऊ भाषण दिए थे तो आप चुनाव नहीं लड़ सकते। वो चीज़ कौन सी है, वो 1951 में जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट सेक्शन 8 है वो उस चीज़ को रोकती है। साथ ही साथ अगर चुनाव के दौरान, चुनाव के दौरान अगर कोई भड़काऊ भाषण दे रहा है धर्म, जाति, इसके भाषा के आधार पर, तो उस चीज़ को एक तरीके का करप्ट इलेक्ट्रोल प्रैक्टिस कहा गया है। मतलब उसके लिए यहाँ पर ये धाराएं हैं जो इस चीज़ को रोकने के लिए काम आती हैं, 123 का 3 ए और 125, क्लियर यहाँ पे। फिर आते हैं आईपीसी में क्या-क्या बदलाव किए जाने चाहिए। अभी जैसे आपने देखा क्या कौन कौन से हो गए, fifty three A, fifty three B, two hundred ninety five A, five hundred five, five hundred five का क्लोज 2 और क्लोज 1, ठीक है, इन दोनों में। अब इनमें क्या क्या करना चाहिए। देखिए विश्वनाथ समिति ने 2019 में ये बात बोली कि आप five hundred, one hundred fifty three C, B और 505 ए ये इंक्लूड करिए, इनके अंदर एक चीज़ इंक्लूड करिए। देखिए 505 ए के अंदर एक चीज़ इंक्लूड करिए या इनको इंक्लूड करिए जिसके अंदर ये कहा गया कि कोई व्यक्ति अगर धर्म, नस्ल, जाति, समुदाय, लिंग, लैंगिक पहचान, यौन, जन्म स्थान, निवास, भाषा, विकलांगता या जनजातीय के आधार पर किसी को उकसा रहा है तो उसके, उसमें इस चीज़ को दंडित किया जा सके। जिसमें इन्होंने कहा कि 5000 जुर्माने और 2 साल तक की सजा का प्रस्ताव रखा था इन्होंने 2019 में। ये जो विश्वनाथ समिति थी इन्होंने ये सब चीज़ें बोली थी, जिनमें इन्होंने 153 सी, बी और जो ये है क्या कहते हैं कि आईपीसी की one five hundred five A को इनको जोड़ने का प्रस्ताव रखा था। फिर आते हैं बेजबरुआ समिति 2014, इन्होंने कहा कि आप एक काम करिए, five one hundred fifty three C जो मानव गरिमा यानी कि जो ह्यूमन डिग्निटी है, जो इंसान की जो डिग्निटी है, उसको अगर कोई चीज़ नुकसान पहुंचा रही है, जो, जो इस चीज़ को डील करती है, और अगर इसके अंदर कोई काम हो रहा है यानी फिर इसमें ऐसा कोई किसी ने ऐसा काम किया है कि किसी की गरिमा को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है, उसको मतलब नीचा दिखाने की, उसका अपमान करने की, तो वहां पर आप संशोधन करिए, इसमें संशोधन करिए, इसमें आप सजा जो है वो 5 साल तक बढ़ा दीजिए, या फिर इसके अंदर जुर्माना इसमें इसमें इंक्रीज, इसमें इंक्रीज कर दीजिए, या फिर दोनों को ही लगा दीजिए आप चीज़ों को। साथ ही साथ 509 का ए जो है जिसमें शब्द, इशारा, कार्य किसी विशेष जाति के सदस्य का अपमान करने के इरादे से जो काम किया जाता है वो इसके अंदर डील की जाती है। तो इसके अंदर संशोधन करिए आप, इसके अंदर संशोधन करके जो जो सजा है वो तीन साल और जुर्माना या फिर दोनों का ही इन्होंने प्रस्ताव रखा था, तो ये इन्होंने संशोधन के सुझाव दिए थे यहाँ पर, ठीक है। फिर हेट जो हेट स्पीच से संबंधित कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं। देखिए हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने क्या कहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बात बोली कि हेट जो फ्री फ्री स्पीच है और हेट स्पीच में इनको अगर आपको डील करना है, सही से रखना है, तो आप एक काम करिए, हिस्टोरिकल ट्रूथ जो ऐतिहासिक सत्यता है वहां पर समाज के विभिन्न वर्गों को यहाँ पर बात करने दीजिए खुले से, और वहां पर कोई भी ऐसा नहीं हो कि वहां पर आप घृणा शत्रुता लेकर आ जाएं, वहां पर उस चीज का प्रोत्साहन नहीं होना चाहिए। हिस्टोरिकल इवेंट्स पे बात करिए आप। फिर एक श्रेया सिंघल वर्सेज भारत संघ एक केस हुआ था जिसके अंदर सिक्सटी सिक्स ए ये एक धारा थी जो सूचना एवं प्रौद्योगिकी अधिनियम से थी। एक एक तरीक, एक बात बताता हूँ आपको इसमें, ये 2015 ये 2000 में लागू हुई थी, लेकिन 2015 के अंदर इसको सुप्रीम कोर्ट ने बंद कर दिया था, ठीक है, इसको बंद कर दिया था। तो क्या हुआ, पुलिस तक ये बात पहुंची नहीं कि पुलिस ने भी बात बोली कि हमें तो पता ही नहीं था कि सुप्रीम कोर्ट ने 66 ए जो है वो बंद कर रखी है, और पुलिस 2015 के बाद भी लोगों को 66 ए के तहत गिरफ्तार कर रही थी, क्योंकि पुलिस का कहना था कि हमारे अंदर इतना कम्युनिकेशन गैप है कि जो पुलिस वाले हैं उनको पता ही नहीं चल रहा था कि 66 ए जो है वो बंद हो गई है। तो यहाँ पर ये चीज की गई थी, 66 ए को बंद किया गया था यहाँ पर, ठीक है। जो आर्टिकल 19 आर्टिकल 19 का मतलब विरोध कर रहा था यहाँ पर, एक केस हुआ था ये। अच्छा, अरूप भुइयां बनाम असम राज्य, न्यायालय ने कहा कि देखो आप कोई काम कर रहे हो आ, मतलब जिसमें आ, किसी व्यक्ति ने किसी व्यक्ति ने अब तक तो किसी को मतलब ठेस नहीं पहुंचाई है या फिर किसी व्यक्ति को हिंसा करने के लिए भड़काया नहीं है, तो आप उसको दंडित नहीं कर सकते ना। आप गए कि आप अरे मुझे तो सपना आया था कि आप ए कोई व्यक्ति है, मुझे पुलिस किसी अधिकारी को सपना आया अरे ये ए व्यक्ति जो है वो अभी जाके क्राइम करने वाला है, जाके मतलब ये हेट स्पीच देने वाला है, पकड़ लो इसको। कहता ऐसा नहीं हो सकता ना, आप उस चीज के लिए दंडित नहीं कर सकते जो उसने अभी तक किया नहीं काम। ऐसे इसके ये जो एस रंगराजन बनाम पी जगजीवन राम, इसके अंदर भी यही बात बोली गई कि यही बात की आ, आप अपना ये दूरस्थ या अनुमानित नहीं होना चाहिए इसके अंदर, आप रखिए उसमें उसका रिलेशन निकालिए कि हाँ ये जो बात बोली गई है वो उससे ही रिलेटेड है चीज़ें। तो यहाँ पर इन चीज़ों को ध्यान रखने की बात कही गई है, क्योंकि कई कई ऐसे कानून होते हैं जिसके अंदर किसी व्यक्ति को ऐसे उठा के गिरफ्तार कर लिया जाता है, जैसे सिक्सटी सिक्स ए हो गए यहाँ पर। तो यहाँ पर इन चीज़ों को सही से यूज करने की भी जरूरत है। क्लियर। अब इस चीज़ को कम कैसे किया जा सकता है हेट स्पीच को? देखिए हेट स्पीच को कम करने का सबसे कारगर तरीका है शिक्षा। शिक्षा ही एक ऐसा ऐसा तरीका है जिसके जिसके जरिए लोगों के अंदर एक भावना यानी भाईचारे की भावना, दया की भावना, उसको विकसित किया जा सकता है। तो हमारी शिक्षा प्रणाली पे हमें बहुत फोकस करना होगा। साथ ही साथ हेट स्पीच की जो ये जो एक लड़ाई है इसके प्रति, उसको एकदम अलग लेवल के ऊपर हमें नहीं देखना चाहिए कि यार ये अलग चीज़ हो गई, ऐसा नहीं है। उसको हमें बात करनी चाहिए उसके ऊपर।
आ, उसको संयुक्त राष्ट्र के जैसे यूएन हो गया उन वहाँ पर उस मंच के ऊपर, या फिर जो हमारे देश की सरकार की जिम्मेदारी बनती है, हमारे देश के जो बड़े बड़े जो सेलिब्रिटी हैं वो इस चीज़ के ऊपर आके बात करें, ठीक है। Hate speech में जो इसको डील करना है Hate speech को कोर्ट के अंदर, तो एक वैकल्पिक विवाद समाधान एक अलग से बनाइए आप इसके लिए, क्योंकि इसके अंदर जो होता है ना, अगर आप कोर्ट में लेके गए हैं तो इसके ऊपर बात या फिर प्रक्रिया जो होती है वो बहुत लंबी लंबी चलती है। दो पार्टीज के बीच में अगर मध्यस्थता करवानी है तो बहुत लंबी लंबी बातें हो जाती हैं यहाँ पर, तो आप इसको अलग से डील करिए वहां पर, क्लियर। साथ ही साथ जो अधिकारी हैं वहां पर जो मौजूद थे, जैसे हरिद्वार में जो अभी ये काम हुआ, तो जो अधिकारी है उनको इस चीज़ का जवाबदेह बनाना चाहिए कि आपने उस वक्त चीज़ों को, उन चीज़ों को रोकने के लिए कदम क्यों नहीं उठाया, बाद में ये चीज़ें क्यों हो रही हैं। क्योंकि देखिए जो उन्होंने स्पीच दी, उसकी जो उनकी जो स्पीच है वो वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुई, तब जाके ये FIR दर्ज हुई थी। तो वो चीज़ें क्यों हो रही हैं, ये आप अधिकारियों के ऊपर उनका जिम्मा ठोकिए, भैया हाँ आप जवाबदेही होंगे, ये चीज़ें क्यों हो रही हैं आपकी वहाँ पे क्षेत्र के अंदर। क्लियर हुआ? तो ये तो था आज की डेट में आपको Hate speech के बारे में पता चला होगा। उम्मीद है कि आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गया है तो क्या कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं, चैनल को भी शेयर कर सकते हैं। और इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों को पीडीएफ, पीडीएफ तो ऑब्वियसली चाहिए होती है ना, पीडीएफ तो जान है, तो पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम लिंक में, टेलीग्राम का एक लिंक दिया है आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाकर आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहाँ पर इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। और अगर पसंद आई है तो फिर से एक बार तो लाइक करने में कंजूसी ना करें, सब्सक्राइब भी करें, क्योंकि उसमें आपका कुछ टाइम थोड़ा ना जाता है, समझ में आया? प्रोत्साहन दो यार, समझ रहे हो। Thank you for watching this video.